अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to Punjab Technical And Science Academy. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर मोहम्मद बिन जमील। स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। हम DAE Math 123 paper A chapter number 6 vectors and scalar rationalise exercise के अकॉर्डिंग इसके शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। Question number 18, if vector A is equal to 2i plus 3j plus 4k and vector B is equal to I minus j plus k, और हमने इस वेक्टर का निकालना है क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है, यानी vector A cross vector B, और फिर उसके बाद हमने इसका मैग्नीट्यूड लेना है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको वेक्टर के क्रॉस प्रोडक्ट का कुछ फंक्शन या मैकेनिज्म पता होना चाहिए कि अगर उसमें कोई एक वैल्यू आई होती है तो दूसरी मतलब डायरेक्शन में आई है, जे है और के है। अगर तो आप आई क्रॉस जे करेंगे तो आपको तीसरी डायरेक्शन के मिलेगी। अगर आप यहाँ पर जे क्रॉस के करेंगे तो आपको I direction मिलेगी, और अगर आप यहाँ पर के क्रॉस आई करेंगे तो आपको जे डायरेक्शन। लेकिन अगर आप इसका उलट कर जाएंगे, आप डायरेक्ट आई क्रॉस के इस तरह तो आपका नहीं होगा, हाँ होगा लेकिन उल्ट डायरेक्शन में हो जाएगा। जैसे आप करेंगे जे क्रॉस आई तो वो आपका हो जाएगा नेगेटिव में के। इसी तरह अगर आप के क्रॉस जे करेंगे तो वो आपको नेगेटिव में आई मिलेगा, और अगर आप यहाँ पर आई क्रॉस के करेंगे तो आपको यहाँ पर नेगेटिव में जे मिलेगा। तो ये कुछ डायरेक्शंस होती हैं इसकी, बट हम इस मेथड को फॉलो नहीं करने वाले। मैं आपको मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग करवा देता हूँ, वो ज्यादा इजी रहेगा कि आपने निकालना है first of all matrix A, यानी कि पहले तो आपने इसका क्रॉस निकालना है ना। आप यहाँ पे लिखिए आई जे के, हम मैट्रिक्स मेथड के अकॉर्डिंग कर लेते हैं। आपके पास ए वेक्टर के अंदर क्या है, 2 3 और 4, डायरेक्शन साथ आप साइन भी लिखेंगे, और फिर इसमें 1 है आपका, दूसरा मैट्रिक आ गया ना। चलिए जो मतलब बताता हूं आपको, 2 3 4 जो हमने लिखा है ये पहला ए वेक्टर आ गया, इसी के नीचे आपने सेकंड वेक्टर जैसे आई है तो उसका 1 हो गया, जे माइनस वाला है तो माइनस वन आ गया, और के आपका 1 वाला है तो 1 आ गया। अब इसको मैट्रिक्स की फॉर्म में लिख लिया, ठीक हो गया। अब इसके बाद आपने क्या करना है, इसमें आई को आपने रख लिया और उसके बाद आप आई के नीचे वाला कॉलम और आई के साथ जो जे और के है ये फ्रीज हो जाएंगे, और आपके पास जो है ना मैट्रिक बनेगा 3 4 माइनस 1 एंड 1, ये मैग्नीट्यूड की फॉर्म में चले जाएंगे, या इसको आप जो है डिटर्मिनेंट बोलते हैं। फिर सेकंड वाले के साथ आपने माइनस लगाना ही लगाना है, रूल है, ठीक है। और इसके बाद अब सेकंड वाला कॉलम और फर्स्ट वाली रो फ्रीज हो जाएगी, तो 2 4 1 और 1 आपके पास आ जाएगा। अब प्लस में के रहेगा, सिर्फ आपकी सेकंड वाली जो जे है ना इसके साथ माइनस लगेगा, बाकी पॉजिटिव है।
अब के किस रो में है, के फर्स्ट रो में है और फर्स्ट रो फ्रीज हो गई और इसका थर्ड कॉलम भी फ्रीज हो गया, तो 2 3 1 एंड माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। जिस रो में और जिस कॉलम में वो मौजूद रहेंगे वो दोनों रो और कॉलम फ्रीज हो जाएंगे और बाकी एलिमेंट्स आपने लिख लेने हैं। इसका सिंपल सा मेथड है। अब आपने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हुए डिटर्मिनेंट लेना है ना, आई वैसे ही आ गया। अब यहाँ पर आपने 3 को मल्टीप्लाई करना है 1 के साथ, दरमियान में माइनस लगा दें, फिर 4 को मल्टीप्लाई करना है माइनस वन के साथ। हमेशा याद रखें पहली वैल्यू ऊपर वाली होगी, ठीक है, फिर माइनस में आपका जे आ जाएगा। पहली वैल्यू ऊपर वाली कौन सी है, 2, और लेफ्ट से पहले 2 फिर 4, 4 पहले नहीं ले सकते, 2 को किया फिर आपने 1 के साथ उसके डायगोनल जो है, फिर दरमियान में माइनस आ गया और 4 को 4 के डायगोनल क्या है 1 जो 2 के नीचे है, ठीक हो गया। उसके बाद प्लस करते हुए तीसरा आपके पास के है डायरेक्शन, तो उसमें भी आपका 2 और इसके डायगोनल है माइनस वन, फिर दरमियान में माइनस ही रहेगा। और अब आप फिर देखें राइट पे टॉप पे क्या है 3 और इसके डायगोनल 1 आ जाएगा। इस तरह आपने इनको सोल्व करना है, ठीक है। ये प्लस को प्लस के साथ आपने मिलाना है। सो ये आपका आ जाएगा आई डायरेक्शन में यहाँ पे 3 माइनस माइनस प्लस हो गया 4 1 द 4, ठीक हो गया। इसी तरह माइनस है यहाँ पे जे है आपका, इसके अंदर आ जाएगा 2 और माइनस फोर, सही हो गया। फिर प्लस में आपका के आ गया और इसमें आपका है minus two and minus three, ठीक है। जस्ट सिंप्लीफिकेशन। अब आपके पास ये वेक्टर बनने वाला है, तो देख ले 4 और 3 कितने हो गए 7। अगर आप चाहें तो एक स्टेप और इसमें बना लें, 7 है ना, ठीक है, माइनस यहाँ पे जे है और ये आपका हो जाएगा माइनस में 2, ठीक है ना। 4 मतलब 4 में से 2 2 तो निकल गया, बड़ी रकम बड़ा साइन किसके साथ है 4 के साथ, माइनस टू हो गया, प्लस आ गया के और ये आपका माइनस में 5 हो जाएगा, दोनों ऐड हो जाएंगे बट साइन नेगेटिव, ठीक है। सेम एज it is आपके जो वेक्टर ये जो है ना साथ प्रोडक्ट जो चल रहा है ए क्रॉस बी का, ये भी चलता रहेगा। अब हम यहाँ पे लिख देते हैं, इसको क्लोज करना है तो vector A cross vector B, और ये हमारे पास आ रहा है seven I minus minus plus two J and minus five K. हमारा वेक्टर आ चुका है, बट हमें चाहिए इसका मैग्नीट्यूड, क्वेश्चन में हमें डिमांड की हुई है, तो हमने vector A cross vector B का मैग्नीट्यूड लेना है। सो एक्स स्क्वायर मतलब 7 का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर जो है वो 2 है और प्लस में जेड है माइनस फाइव का स्क्वायर, ठीक हो गया। तो ये मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला है सिंपल सा, सेवन सेवन the forty nine plus two two the four और प्लस फाइव फाइव the twenty five. और अब हमने इसको सबको टोटल काउंट करना है, तो हमें जो है वेक्टर ए क्रॉस जो है वो वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड मिलेगा। आपने एक चीज नोट की, जब ने जब हमने इन दोनों का क्रॉस निकाला तो हमें वेक्टर मिला ये। उसके बाद फिर मैग्नीट्यूड से जो है वो ये हमारा जो है वो स्केलर क्वांटिटी में मतलब कन्वर्ट हुआ। अदरवाइज दोनों वेक्टर प्रोडक्ट्स को मल्टीप्लाई करके क्या हासिल हुआ हमें, हमें एक वेक्टर क्वांटिटी मतलब वेक्टर में मिला आंसर। तो 49 प्लस 4 प्लस 25 करते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा 78 स्क्वायर रूट के अंदर, ठीक है, 78 जो है वो स्क्वायर रूट के अंदर आ गया। और अगर अब हम इसका आंसर चेक करें बुक में तो इसका आंसर जो है 78 का स्क्वायर रूट ही है, ठीक है। तो ये हमारे क्वेश्चन का जो है वो आंसर है।
उम्मीद करता हूँ कि आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक भी कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कोई भी क्वेश्चन क्यूरी वगैरह के लिए कमेंट कीजिएगा। आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।